नमस्कार, BKC GURU CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे FLN worksheet class third maths सप्ताह आठ, वर्कशीट नंबर चालीस, संख्याओं की उछल कूद। शब्दों में लिखी संख्या को पढ़िए और अंकों में लिखी संख्या पर घेरा लगाइए। बहुत आसान है बच्चों। दो सौ चार, दो सौ चार, तो ये देखिए दो सौ चार पर हमने घेरा लगा दिया। इसी प्रकार आप उनहत्तर पर घेरा लगाएंगे, नौ सौ बारह पर घेरा लगाएंगे। आगे दूसरे नंबर पर है खाली स्थान भरिए। संख्या अंकों में दी गई है, संख्या शब्दों में लिखना है। एक सौ सत्तावन, तो यहाँ लिख देंगे एक सौ सत्तावन। इसी प्रकार देखिए बच्चों, यहाँ लिखा है चार सौ अठारह, तो यहाँ आपको अंकों में लिखना है चार सौ अठारह। यहाँ लिखा है नवासी, तो यहाँ लिखना है शब्दों में आपको नवासी। इसी तरह आपको आगे के सवाल भी करने हैं। तीसरा नंबर है नीचे दिए गए चार्ट में छूटी हुई संख्याएं लिखिए। छूटी हुई संख्याएं लिखना है, जैसे कि यहाँ नौ सौ से एक हज़ार तक की गिनती है। नौ सौ एक, नौ सौ दो, नौ सौ तीन, नौ सौ चार, नौ सौ पाँच, नौ सौ छः, नौ सौ सात, नौ सौ आठ, नौ सौ नौ, नौ सौ दस। इसी प्रकार अपनी वर्कशीट में आप इस गिनती को एक हज़ार तक पूर्ण कर लेंगे। आगे है दिवस दो में देखिए क्या है। शब्दों में लिखी गई संख्या को पढ़िए और उसके सामने संख्या को अंकों में लिखिए। देखिए यहाँ पर है शब्दों में क्या है, एक हज़ार एक, तो यहाँ लिख देंगे एक हज़ार एक। इसी प्रकार सात सौ अड़सठ, चार हज़ार दो सौ पच्चीस, आठ सौ बहत्तर, नौ हज़ार नौ सौ नौ, पाँच सौ पचहत्तर और तीन सौ तैंतीस को आपको अंकों में लिखना है। आगे है छूटी हुई संख्याएं लिखिए। छूटी हुई संख्याएं लिखना है। देखिए ये सौ सौ के अंतर से आगे बढ़ रहे हैं, सौ, दो सौ, तो यहाँ पर क्या जाएगा बच्चों, तीन सौ, फिर यहाँ चार सौ, फिर आगे आप बताइए यहाँ पर कितना और यहाँ पर कितना आएगा, और इसे भी आपको भरना है।
दिवस तीन में संख्याओं की उछल कूद में ही क्या है, तीन अंकों से बनी पांच संख्याएं दिए गए बॉक्स में लिखिए जिनके इकाई व दहाई दोनों स्थानों पर पाँच हो। इकाई और दहाई दोनों स्थान पर कौन हो, पाँच हो। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 155, यहाँ पर लिख सकते हैं हम 255। इसी के आगे आप इकाई और दहाई दोनों स्थानों पर पाँच वाली तीन और संख्याएं लिखेंगे। आगे है तीन अंकों से बनी ऐसी पांच संख्याएं दिए गए बॉक्स में लिखिए जिनके सैकड़े तथा दहाई के स्थान पर आठ हो। तो बच्चों सैकड़े में भी आठ हो, दहाई में भी आठ हो, इकाई में कुछ भी आप रख सकते हैं। तो मैं रख रहा हूँ इकाई में एक, तो हो गया आठ सौ इक्यासी। फिर मैंने रखा दो, तो आठ सौ बयासी। इसी तरह से आप दहाई और सैकड़े में आठ का प्रयोग करके कोई तीन संख्याएं और लिखेंगे। आगे है तीन अंकों से बनी ऐसी पांच संख्याएं दिए गए बॉक्स में लिखिए जिनके सैकड़े, दहाई तथा इकाई के अंक एक जैसे हों। एक जैसे अंक वाली संख्या, जैसे मैंने तीनों अंक वन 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 लिख दिया तो एक सौ ग्यारह, तीनों अंक टू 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 लिख दिया तो दो सौ बाईस। इसी तरह से तीन और संख्याएं आपको ऐसी लिखनी है जिसके तीनों अंक समान हों। आगे है सप्ताह चार में, सप्ताह आठ के दिवस चार में नीचे दिए गए अंकों से तीन अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनाकर लिखिए, अंकों को दोहराए बिना। अंकों को दोहराना नहीं है। तो देखिए बच्चों, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी बनेगी? सात, पाँच और दो से मिलकर सात, पाँच, दो, सात सौ बावन। इन्हीं अंकों से बनने वाली सबसे छोटी संख्या क्या होगी? सबसे छोटे अंक को सबसे पहले लिखेंगे दो, फिर पाँच, फिर सात, दो सौ सत्तावन। ऐसे ही अब हमारे पास है संख्या एक, शून्य और नौ। इनसे बनने वाली सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी? नौ, एक और शून्य। सबसे बड़ा अंक नौ, फिर एक, फिर शून्य। लेकिन इनसे बनने वाली सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए जैसे ही हम सबसे छोटे अंक जीरो को पहले लिखते हैं, फिर वन को, फिर नौ, तो यह हो जाता है गलत। क्यों हो जाता है बच्चों? क्योंकि जीरो यदि शुरू में आ जाए तो वह निरर्थक हो जाता है। जीरो से कोई संख्या शुरू होगी, ये देखो ये दो अंकों की संख्या बन गई उन्नीस, जबकि अपने को तीन अंकों की संख्या चाहिए, इसलिए हम इस जीरो को पहले स्थान पर ना रखकर दूसरे स्थान पर रखते हैं। कैसे रखेंगे? वन ज़ीरो नाइन।
एक सौ नौ। तो वन, ज़ीरो और नाइन से बनने वाली सबसे बड़ी संख्या नौ सौ दस और सबसे छोटी संख्या एक सौ नौ। इसी प्रकार बच्चों, इन दो संख्याओं को भी आपको सबसे बड़े और सबसे छोटे रूप में लिखना है। सबसे छोटी संख्या पर घेरा लगाइए। सबसे छोटी संख्या पर घेरा लगाना बहुत आसान है बच्चों। देखिए, ये 200, ये 200, ये 800, ये 800। अब हमें यह देखना है कि सैकड़े में सबसे छोटे सैकड़े किसमें हैं? इन दो अंकों में हैं, जिनमें दो सौ इक्यासी और 218 है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर इक्यासी है और यहाँ पर 18 है, तो सबसे छोटा कौन है? 218 है। तो हम लगा देंगे 218 पर घेरा, इस तरह से। इसी प्रकार अब यहाँ देखते हैं 416, 614, 641 और 461। तो 6 वाली तो बड़ी संख्याएँ हैं, 4 वाली हमारे पास दो संख्याएँ हैं। अब इसमें भी इकसठ बड़ा है और 16 छोटा है, तो हम लगा देंगे 416 पर घेरा। ये लगा दिया मैंने 416 पर घेरा। इसी प्रकार आप बच्चों सबसे छोटी संख्या पर घेरा लगाएंगे। अब यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी संख्या पर घेरा लगाइए। सबसे बड़ी संख्या मतलब सबसे बड़ा सैकड़ा किसका है? तो देखिए यहाँ पाँच है, यहाँ एक है, यहाँ तीन है, यहाँ पाँच है। इन दो संख्याओं में सबसे बड़ा सैकड़ा है, तो हम इन्हें पढ़ेंगे तो ये है 513 और ये है 531। तो 531 यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या है, तो यहाँ पर 531 पर हम घेरा लगा देंगे, है ना। इसी प्रकार आप बच्चों सबसे बड़ी संख्या पर यहाँ घेरा लगाते जाएंगे। आगे है दिवस पाँच में नीचे लिखी संख्याओं में सबसे छोटी संख्या पर घेरा लगाइए। सबसे छोटी पर फिर से हमें घेरा लगाना है। ये है 322, ये है 233, ये 300 और ये 200। ये पूरा पूरा 200 है, तो इसलिए इस पर हम घेरा लगा देंगे। आगे है नीचे लिखी संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या पर घेरा लगाइए। तो देखिए 400, 400 वाले तो कट हो जाएंगे। अब ये 674 है और 647 है, तो 674 यहाँ सबसे बड़ी संख्या है। दी गई संख्या के पहले व बाद की संख्या लिखना है, तो 100 के पहले की संख्या कौन है? निन्यानवे है। 100 के बाद की संख्या कौन है? 101 है। इसी प्रकार आपको 899 के ठीक पहले की संख्या और ठीक बाद की संख्या लिखनी है।
छठवें दिवस में हम देखते हैं संख्या 603 पर घेरा लगाइए। बहुत आसान है, 603 तीन अंकों की संख्या ये रही, 603 पर हमने घेरा लगा दिया। 10-10 के अंतर से छूटी हुई संख्याएं लिखिए। देखिए 802, फिर उसमें 10 बढ़ा दिया 812, फिर दहाई बस बढ़ते जा रही है, फिर 10 बढ़ा देंगे 822, फिर 10 बढ़ाया 832, फिर 10 बढ़ाया 842, आगे और 10-10 बढ़ाकर आपको इन स्थानों को भरना है। सौ सौ के अंतर से छूटी हुई संख्याएं लिखना है। 127 है तो फिर 227 आ जाएगा, सैकड़े का अंक बस चेंज होते जाएगा, फिर 327, फिर 427, आगे के अंकों को सौ सौ बढ़ाकर आपको लिखना है। संख्या 903 को अंकों में लिखिए, तो कैसे लिखेंगे बच्चों? 903 को हमें लिखना है अंकों में, तो देखिए यहाँ पर लिख देंगे सैकड़े में 9, फिर 0 और फिर 3, 903। तीन अंकों से बनी कोई दो संख्याएं लिखिए जिनके दहाई अंक अलग-अलग हों। तीन अंकों से बनी कोई दो संख्याएं हम लिखते हैं जिसमें से देखिए दहाई अंक अलग-अलग होना चाहिए। यहाँ जैसे मैंने मान लो 9 और 3 लिख दिया इकाई और सैकड़े में। अब दहाई अंक हमको अलग लेना है, यहाँ पर मैं 4 ले लेता हूँ, यहाँ मैं 5 ले लेता हूँ। ऐसे हम बच्चों क्या बना पाए, नौ सौ तिरालीस और नौ सौ तिरपन। क्या है देखिए, तीन अंकों से बनी कोई दो संख्याएं लिखे जिनमें दहाई अंक अलग-अलग हो। हमने केवल दहाई अंक को अलग-अलग रखा है, इकाई और सैकड़ा समान है। तीन अंकों की कोई दो संख्याएं लिखिए जिनके सभी अंक अलग-अलग हों, सभी अंक अलग-अलग हों। तो मैंने लिख दिया 123 लिख दिया, फिर सभी अंक अलग-अलग हैं तो फिर यहाँ लिख दिया 456 लिख दिया, है ना, सभी अंक अलग-अलग हैं। आप भी ऐसी संख्याएं लिख सकते हैं, ऐसी अनंत संख्याएं हैं। 190 से बनी तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखना है, तो सबसे बड़ी लिखने के लिए सबसे पहले आ जाएगा 9, फिर आ जाएगा 1 और फिर आ जाएगा 0। 900। सबसे छोटी संख्या पर घेरा लगाइए। तो कौन सी है सबसे छोटी संख्या? सबसे छोटी पर हमें घेरा लगाना है। ये नौ सौ सैंतालीस, चार सौ उन्यासी, सात सौ चौरानवे, नौ सौ चौहत्तर, तो सबसे छोटी हो जाएगी चार सौ उन्यासी। चार सौ उन्यासी पर हमने घेरा लगा दिया। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखिए जिसके सभी अंक अलग-अलग हों। तो सबसे बड़े अक्षर से शुरू करेंगे 9।
फिर से नौ नहीं लिख सकते इसलिए उससे छोटा आठ, फिर से आठ नहीं लिख सकते इसलिए उससे छोटा सात, तो बनेगी संख्या नौ सौ सत्तासी। आगे है तीन अंक की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या लिखिए, वो तो हमें आता है। तीन अंक की सबसे बड़ी संख्या है नौ सौ निन्यानवे। जितने अंकों की पूछी जाए उतने बार नौ लिख दीजिए। और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या चूंकि शून्य से शुरू नहीं हो सकती इसलिए हम एक से शुरू करेंगे और जितने अंकों की बोली जा रही उतने शून्य लगा देंगे। ये तीन अंकों की है, ये देखिए वन और दो ज़ीरो मिलकर तीन अंकों की संख्या बन गई, सौ है वो। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या एक हज़ार, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो बच्चों आज की यह क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।